नमस्कार सर।
सत साहेब।
सर आपका क्या नाम है?
जयफूल दास खटक।
जयफूल जी आप कहाँ से आए हैं?
Rohtak से।
सर sant rampal ji maharaj जी से आपने नाम दीक्षा कब ली?
2005 में, फर्स्ट में।
sant rampal ji maharaj जी से नाम दीक्षा लेने से पहले सर आप क्या भक्ति साधना करते थे?
हम जी जितनी भी इस दुनिया में भक्ति हैं सभी सारी भक्ति करते थे। जो भी कोई भी हमें बहका देता था वही भक्ति करते थे। शेरा वाली की पूजा करते थे, विष्णु देवी की भी करते थे, और हम ये माता पूजते हैं घर में, जो भी बता देता था वही करते थे। हम पाथरी भी जाते थे, मुरथल भी जाते थे, वहाँ जाके माथा टेकते थे और जैसे भी अपने घर आ जाते थे।
सर आपने बताया कि आप बहुत सारी साधनाएं करते थे देवी देवताओं की, आप तीर्थ व्रत करने भी जाते थे, तो सर ये सर भक्ति साधना करने से आपको क्या लाभ प्राप्त हुए?
हमें जी कुछ भी लाभ नहीं होया, दोनों परेशान होते चले गए। इतनी परेशानी आ गई कि हम ये बताएं, हमारी आर्थिक स्थिति, दो बच्चे थे, बिल्कुल डैमेज हो गई कति बिल्कुल ही। और उसके बाद हमारी घरवाली बीमार हो गई। बीमारी के कारण मेडिकल चले गए पीजीआई Rohtak में। Rohtak में दो तीन साल लग गए। छोटे छोटे बच्चे थे, न तो माँ बाप न भाई बंध कोई भी नहीं हमारे पास जाता था। हम बड़े दुखी हो गए। उसका ऑपरेशन हुआ किडनी का और उसमें से पथरी निकाली थी। उसका जख्म नहीं भर रहा था, पेट के अंदर काटी हुई थी और उसके टाके भरे हुए थे, वो खुल गए थे। वो कहीं भी डॉक्टरों से सभी ने हमारे को ये कह दिया था अपने घर ले जाओ भाई, ठीक होएगी नहीं है, अब इसको कैंसर हो गया है।
आपने बताया कि आप बहुत ज़्यादा परेशान थे क्योंकि आपकी पत्नी को कैंसर हो गया था, फिर आप sant rampal ji maharaj जी के शरण में कैसे आए?
देखो जी, sant rampal ji maharaj का हमें कोई पता नहीं था। रात के बारह बजे एक बहन ने नाम ले रखा था। वह बहन हमारे घर पर आई, उसने बोला भैया तुम हमारे आश्रम चलोगे? मैं बोला बहन जी हम दोनों जीते रहे तो सुबह हम आपके साथ चलेंगे। लेकिन वो बहन ने बोला भैया ऐसा नहीं होगा, हमारे गुरुजी आपको ठीक कर देंगे, sant rampal ji maharaj, आप उनकी शरण में चलिए। मैं बोला बहन जी हमारे पास तो किराया भी नहीं है। नु बोली भैया आपको हम अपने आप ही किराया भर के ले चलेंगे आपको। मैं कहा ठीक है बहन जी। उन्होंने थ्री व्हीलर किया और नु बोली दोनों दोनों जने चलो। हम दोनों, मेरी पत्नी और मैं उनके साथ चले गए। आश्रम का पता भी नहीं था हमने, गुरुजी का भी नहीं पता था। जो गेट पर भाई थे वो बोले भाई ये ऐसे ऐसे ये नियम है, नशा नहीं करना है। हम बोले भैया हम नशा तो कभी भी करते ही नहीं पहले भी, लेकिन हम बहुत दुखी हैं और बहुत परेशान हैं। हमा, हमारी बीबी ख़त्म होने पर है।
और उस चिंता में मेरे को अटैक हो गया था। मैं भी उसी बीमारी में दुखी था, छाती में बहुत दर्द रहता था, सांस भी नहीं लेने में मुझे दिक्कत थी। तो हम गुरुजी के पास गए, गुरुजी ऐसे बैठे थे, हमें नहीं पता था कि ये परमात्मा हो सकते हैं। हमें तो एक दर्द कटवाने के लिए गए थे भाई हमारे आराम हो जाएगा। Sant rampal ji maharaj जी ने हमारे को नाम दीक्षा दी और गुरुजी ने हम अपने पास बुलाया। एक चरण के पास मैं बैठ गया, एक चरण के पास मेरी पत्नी बैठ गई। और गुरुजी ने, हमें पता भी नहीं था गुरुजी कहना है, लेकिन परमात्मा ने ऐसा sant rampal ji maharaj ने हमारे को गले लगा लिया दोनों को। गुरुजी बोले सिर पे हाथ रख के दोनों के, परमात्मा ने ये बोला बेटा तुम ठीक हो जाओगे। उसी टाइम परमात्मा ने sant rampal ji maharaj ने हमारे को आशीर्वाद दिया और हम आशीर्वाद लेके चले। एकदम से तुरंत मेरे सिर का ये जो छाती का दर्द था, अटैक था, एकदम से बिल्कुल सेट हो गया और मैं खड़ा हो गया। और हमारी पत्नी जी दस दिन में ही ये बगैर दवाई खाए जख्म भर गए और गुरुजी ने हमारा हमारे को जीवन दान दे दिया। उस समय हमें पता चला, हमें पता नहीं था एक ये पूर्ण परमात्मा है। जब हम ठीक हो गए दस ही दिन में तो हमें ये पता चला कि ये sant rampal ji maharaj परमात्मा हैं, ये समर्थ परमात्मा हैं। उसी दिन से परमात्मा की दया से हम गुरु जी की दया हो गई sant rampal ji maharaj की, हम दोनों बिल्कुल सही हो गए।
सर आपने बताया कि आपने sant rampal ji maharaj जी से नाम दीक्षा ली तो आपको हार्ट अटैक आता था, वो ठीक हो गया। आपकी पत्नी को कैंसर की समस्या थी, कैंसर की बीमारी थी, वो ठीक हो गई। तो सर आपने sant rampal ji की बताई हुई भक्ति की, उसके बाद आपको कोई और शारीरिक, आध्यात्मिक या मानसिक लाभ हुए?
हाँ जी, हाँ जी। देखो, हमारे पास मकान भी नहीं था। sant rampal ji maharaj ने बहुत अच्छा मकान बनवा दिया है। जो भी सुख सुविधाएं इस संसार की होती हैं गुरुजी ने हमारे को वो प्रदान कर दी है। और एक महीने पहले डॉक्टरों ने बोला तुम्हें काला पीलिया हो गया है, तुम्हारा लीवर नहीं ख़त्म हो गई है। वो हमारे पास पीजीआई Rohtak की रिपोर्ट भी है। और जिस टाइम वो डॉक्टरों ने ये बताया कि तुम्हारी दोनों किडनी ख़त्म हो गई हैं, लीवर भी ख़त्म हो गया है और बचने के लायक नहीं रहे हो, तो उसी समय हमने सतगुरु रामपाल जी महाराज से प्रार्थना कराई। गुरुजी बोले बेटा डॉक्टर की सलाह ले लेंगे और मेरा बेटा ठीक हो जाएगा। मैं जी बिल्कुल ये रिपोर्ट साथ में है, किडनी और मेरी ये लीवर बिल्कुल ख़त्म हो चुका था और ये रिपोर्ट देख लो। परमात्मा ने आशीर्वाद देते ही वहीं से तीन दिन के अंदर रिपोर्ट मेरी ऐसे बदल दी पीजीआई Rohtak में, जैसे आप अपनी आंखों से देख लो। ये कार्ड है पीजीआई Rohtak का, ये रिपोर्ट है जो इसमें डैमेज दिखाया गया है किडनी को और लीवर को बिल्कुल। Sant rampal ji maharaj से प्रार्थना हुई, उसके बाद की रिपोर्ट ये है जो बिल्कुल ओके है। ये किडनी की देख लो, 115 की जगह 121, कुल 21 हो गया है, जहां 115 दिखाया गया था। 6.8 की जगह 9 आया, पॉइंट सिर्फ 9। और एक डॉक्टर ने तो जो भगत नरेश बन गया है, वहाँ पर इंडोस्कोपी करता है, उसने गुरुजी का, sant rampal ji maharaj का ये देख के नाम भी ले लिया।
सर आपसे एक बात हम और जानना चाहेंगे कि आपने बताया कि आपको किडनी की समस्या थी, आपका लीवर और आपकी किडनी बिल्कुल डैमेज हो चुकी थी, लेकिन जब sant rampal ji maharaj जी से आपने प्रार्थना की, आपका लीवर और किडनी ठीक हो गया है। तो सर आज का विज्ञान का समय है और जो बीमारी आपकी दवाइयों से ठीक नहीं हो रही थी वो sant rampal ji maharaj जी के मात्र आशीर्वाद से और उनकी बताई हुई भक्ति करने से ठीक हो जाती है। तो सर कैसे संभव है?
Sant rampal ji maharaj शास्त्र अनुकूल भक्ति देते हैं। शास्त्रों में लिखा है जो वो परमात्मा जगत गुरु होगा, अगर किसी की मृत्यु हो जाती है तो उसकी मृत्यु को भी बढ़ा देते हैं, उसकी आयु को बढ़ा देते हैं। और वो जगत गुरु sant rampal ji maharaj की कृपा से हमें भी जीवन दान मिल गया है। इस बच्चे को sant rampal ji maharaj ने जीवन दान दिया है। इसके ऊपर डेढ़ क्विंटल का, एक क्विंटल छप्पन किलो का गेट मैंने बनवा रखा है। उसको पेंट करके फर्श पे रखा हुआ था, सीधा खड़ा हुआ था और ये बच्चा वहाँ चला गया। उसके ऊपर इसकी मम्मी ने कोई बलियान वलियान इसका सुखा रखा था, वो उतारने लगा तो वो गेट ऐसे की ऐसे इसके ऊपर आ गया। और बच्चा कहता है, पापा जी मेरे ऊपर जब गेट पड़ने लगा, मैंने गुरुजी दिख गए और मैं सतनाम का जाप करने लग गया। मेरे ऊपर गेट आया और मेरे सिर के नीचे तकिया लगा दिया। Sant rampal ji maharaj ने दामोदर सेठ की तरह मेरा जहाज डूबता हुआ बचा लिया, क्योंकि मैं साकटों के बीच में रहता हूँ। अगर जो डेढ़ क्विंटल का गेट बड़ा आदमी के ऊपर भी गिर जाए तो वो भी ख़त्म हो जाए, काट दे वो। और इस बच्चे के सिर्फ थोड़ा हा इतना ही कट लगा था, और परमात्मा की दया से सिर के मंडासा मार के अपने आप मोटरसाइकिल पर बैठा। उसकी मम्मी रो रही थी। उसकी मम्मी बोली बेटा क्या होगा? न बोला तुमने ऐसे ही गुरुजी से परमात्मा पे संत रामपाल महाराज पे आज तक यही शिक्षा दी है गुरुजी ने, इतना ही विश्वास है, मेरे को विश्वास है, दर्द है। और मोटरसाइकिल पर अपने आप बैठ के मेडिकल Rohtak सिविल हॉस्पिटल में ले गए। और वहाँ तक बच्चा बोल रहा था पापा गुरुजी साथ थे, मुझे सतनाम का जाप कर रहा था मैं, और वहाँ जाने के बाद मुझे पता नहीं बेहोश हो गया।
नमस्कार जी,
नमस्कार सर,
क्या नाम है आपका?
धीरज खटकदास।
धीरज जी, अभी आपके पिताजी ने बताया कि आपके ऊपर एक अढ़ाई क्विंटल का गेट गिर गया था और फिर आपने sant rampal ji maharaj जी को याद किया तो आप बच गए। सर, हम आपसे जानना चाहेंगे कैसे हुआ था ये, क्या वाक़या था?
हम मैं सुबह स्कूल जा रहा था तो सुबह छः बजे नहा के मैं गेट से बलियान उतारने लगा तो गेट ऊपर पड़ गया, नीचे फर्श था। गेट ऊपर पड़ा जैसे ही तो मैंने सतनाम का सुमरन चालू कर दिया और गुरुजी ने मेरे सिर के नीचे तकिया लगा दिया। साइड में पचास किलो गेहूँ रखे थे, गेट की दलक में वो भी उठकर गेट के ऊपर गिर गई और गेट गिरते ही मैंने रुका मारा, मम्मी आगे मेरे ऊपर गेट गिर गया। फिर मम्मी आई, मम्मी ने गेट उठाया तो मैं तुरंत निकल गया और बाहर बाहर खड़ा हुआ। फिर बेबे ने बताया कि इसके मम्मी इसको सर में खून आ गए, तो मैंने हाथ लगाया तो यहीं से बीच रहे थे और सिर यहाँ से फटा था, तो खून काफ़ी निकल गया था। लेकिन फिर मेरे चाचा बाहर आए तो मोटरसाइकिल पर फिर हॉस्पिटल में ले गए, तो जाते ही नौ टाके आ गए और sant rampal ji maharaj जी कृपया से मैं बच गया। नौ टाके आए तो तब मेरे को कुछ भी दर्द नहीं हुआ। गुरु जी की कृपा हुई, sant rampal ji maharaj ने मेरे को दर्द भी नहीं होने दिया और अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
हाँ तो सर जी, ये मेरी पत्नी है जिसके कैंसर बताई थी डॉक्टर ने, यहाँ से लेकर यहाँ तक खोल रखी थी। किडनी का पथरी का ऑपरेशन किया था और यहाँ से यहाँ तक खोल दिया था, लेकिन वो टाके सीलते हैं ऐसे सीला तो वो टाके बंद नहीं हो रहे थे, खुद जब दोनों खुलते चले गए थे, इससे उन, उन टाकों में पस बन के कैंसर हो गया था। और गुरुजी ने आशीर्वाद से ही परमात्मा sant rampal ji maharaj ने बिल्कुल कोई दवाई नहीं ली, आशीर्वाद से ही बिल्कुल स्वस्थ है।
नमस्कार जी।
सच्चाई भाई जी।
बहन जी, आपका क्या नाम है?
पूजा जी।
आप कहाँ से आए हैं?
Rohtak से आए जी।
बहन जी, अभी आपके पति ने बताया आपके पेट में पथरी बन गई थी और डॉक्टरों ने उसे कैंसर डिक्लेयर कर दिया था, तो sant rampal ji maharaj जी की शरण में जब आए, नाम दीक्षा ली, तो आपको कुछ राहत मिली?
मेरे जो पति बता रहे वो सच बता रहे, वो सच्चाई है। वो हमारे मैं का जो बता रहे हैं वो सच्चाई है, सब बीती हुई है। हम पाँच साल तक पीजीआई मेडिकल में पड़े रहे थे। किसी माँ बाप भाई भाज किसी ने भी हमारा पता नहीं लिया था। एक sant rampal ji maharaj की ऐसी मेहर हुई है जो कि हम परमात्मा sant rampal ji maharaj ने हमारे को जीवन दान भी दिया है।
आपने sant rampal ji maharaj जी से नाम दीक्षा कब ली?
2005 में ली थी जी।
sant rampal ji maharaj से जुड़ने से पहले आप क्या भक्ति करते थे?
हम इतनी सारी भक्ति करते करते, जैसे सोमवार का व्रत रखती थी, मंगलवार का, वीरवार का, सभी व्रत करती थी। हफ्ते में बहुत ज़्यादा व्रत करती थी और इतनी भक्ति करते करते भी हमारे को कोई लाभ नहीं हो रहा था। लाभ की बजाय हमारे को कैंसर और हो गया था।
आपने बताया कि आप बहुत सारी भक्ति करते थे, व्रत करते थे, फिर भी उसके बावजूद भी आपको कैंसर की बीमारी लग गई थी। लेकिन आज भी कुछ बहनें ऐसी हैं जो बहुत सारे ऐसे व्रत करती हैं, आप उन्हें क्या संदेश देना चाहेंगे?
हम उनको यही संदेश देना चाहेंगे, बहन भक्ति करो तो sant rampal ji maharaj की करो, बाकी अपना व्रत पूजा में कुछ नहीं रखा है। ये जीवन अपना खराब हो रहा है। ये sant rampal ji maharaj आए हैं, ये अपनी भक्ति मुक्ति भी करते हैं अपने बच्चों की, जो इस इनकी शरण में रहेगा उसको पूरा लाभ देते हैं परमात्मा, और जिसकी मृत्यु होती है उसको भगवान जीवन दान देते हैं। और हम सच्चाई बता रहे हैं, अगर आपका यकीन नहीं आता हो तो हम अपना कमीज उठा के भी दिखा देंगे, हम सारे कटे पड़े हैं। हम इतनी ला इतनी भक्ति करते थे तब भी हमारे को सुख नहीं हुआ था। sant rampal ji maharaj की शरण में आने के बाद सतगुरु rampal ji maharaj ने इतना सुख दिया है। पहले सुख तो मेरे जीवन का है, जो कि मैं आज आप लोगों के सामने खड़ी हूँ। हम बिल्कुल स्वस्थ हैं और मेरा एक छोटा बेटा भी हुआ है sant rampal ji maharaj की शरण में आने के बाद। नौवा महीना मेरे को लगा था, तब भी मेरे को मेडिकल वालों ने जवाब दे दिया था, आपको जीना चाहो तो आप एडमिट हो पीजीआई में, और नहीं जीना चाहो तो आप घर पर रहना। हमने कहा हम पूर्ण संत की शरण में गए हुए हैं, तब हमारी कैंसर ठीक कर दी है भगवान जी ने, तो वो परमात्मा ही करेगा जो कुछ करेगा, हम मरे या जिए, लेकिन हम मेडिकल तक नहीं जाएंगे। और sant rampal ji maharaj से एक बार हमने जाने के बाद प्रार्थना ही की थी। गुरुजी ने बोला बेटा ठीक है, आप घर पर ही डिलीवरी होगी, आप बिल्कुल टेंशन नहीं लेना बेटा, आप भक्ति करो गुरुजी की। sant rampal ji maharaj ने बोला था कि आप कबीर परमात्मा की भक्ति करते हो बेटा, आपने किसी चीज़ की टेंशन नहीं है। हमने बोल दिया था ठीक है गुरुजी, आपकी जो आज्ञा परमात्मा हम मानेंगे। और मेरा बेटा हुआ था, 10 मिनट में ही उनकी डिलीवरी होली थी और हमारे को दर्द पीड़ की बिल्कुल भी सहन मतलब बिल्कुल नहीं हो रहा था। हम बिल्कुल आज तक भी sant rampal ji maharaj की शरण में बिल्कुल स्वस्थ है। आज मेरा बेटा भी 11 साल का हो चुका है। और जी हम सबसे पहले तो हर-, हम हरियाणा वाला से हाथ जोड़कर प्रार्थना करते हैं, माता और बहनों और भाइयों, sant rampal ji maharaj कोई आम संत नहीं है, ये सतलोक के भगवान आए हुए हैं। और आप भी आओ, अपना परमात्मा से मुक्ति और लाभ लो भगवान से। जो परमात्मा सुख देते हैं ना, वो कहीं सुख नहीं मिलते हैं। और आप भी आओ और अपना कल्याण करवाओ।
धन्यवाद जी।
सत साहिब जी।
सर, sant rampal ji maharaj जी से नाम दीक्षा कैसे ले सकते हैं?
sant rampal ji maharaj से दीक्षा लेने के लिए बहुत से चैनलों पर sant rampal ji maharaj का satsang आता है, उसमें एक पट्टी चलती है, उसमें वो नंबर होते हैं, उन नंबरों से आप जानकारी ले सकते हैं, उन पे जाके अपना नामदान ले सकते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
सत साहेब।